वैसे लोग जब सत्ता से बाहर होते हैं ना तो ऐसे ही बौखलाहट में अनर्गल बयान और अनर्गल प्रलाप करते रहते हैं। वो लोग इससे हतोत्साहित हैं। देश को तोड़ने वाली जो शक्तियां हैं वो कहीं ना कहीं हतोत्साहित हैं, ये कहीं ना कहीं सत्ता से बाहर हैं और धूल चाटने के लिए मजबूर कर दिया है देश की यशस्वी जनता ने इन्हें, तो ये लोग बौखलाए हुए हैं। तेजस्वी जी की कोई राजनीतिक हैसियत तो नहीं है। रही बात लालू जी की, तो लालू जी के नाम पर उन्होंने जो फसल काटने का काम शुरू किया है, तो लालू जी की ही फसल जो है वो खराब हो चुकी है। ये
नमस्कार, मेरा नाम प्रिंस मिश्रा है और आप EK News24 देख रहे हैं। अभी हम लोग जो है bjp के मीडिया सेंटर में मौजूद हैं और हमारे साथ बातचीत करने के लिए Sumit Shashank है और bjp के काफ़ी चर्चित युवा प्रदेश प्रवक्ता हैं जो कि अपनी बातों से जो है अपनी दावेदारी को रखते हैं, अपने पक्षों को रखते हैं मजबूती के साथ, जिससे कि विरोधियों का जो है पसीना छूट जाता है। ऐसे हम लोग कह सकते हैं छक्का छोड़ छोड़ा छुड़ा देते हैं ये। तो ऐसे में हम लोग बातचीत करेंगे जिस तरीके से tejashwi yadav दावा कर रहे हैं कि जिस तरीके से अभी देश में अराजकता का माहौल है और हम लोग जो है अराजकता को ख़त्म करेंगे और इस बार जो है महागठबंधन की जो सरकार बनेगी तो हम लोग जो है पूरी ताकत के साथ जो है अराजकता है उसको समाप्त करके जो है एक नए आयाम को लिखेंगे। तो इस पे आप लोग क्या कहिएगा शशांक जी?
देखिए, गुंडा राज चलाने वाले जो लोग हैं, जंगल राज चलाने वाले जो रोग लोग हैं और जो कहीं ना कहीं जो बिहार के लिए एक रोग थे, वैसे लोग जब सत्ता से बाहर होते हैं ना तो ऐसे ही बौखलाहट में अनर्गल बयान और अनर्गल प्रलाप करते रहते हैं, चाहे वो लालू जी हों, चाहे तेजस्वी जी हों और चाहे इनकी जो मंडली है, भ्रष्टाचार मंडली के जो लोग हैं वो हो। मेरा स्पष्ट रूप से मानना है कि आदरणीय प्रधानमंत्री narendramodi जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी और हमारा देश जो है वो कहीं ना कहीं स्वर्णिम ऊंचाइयों पर आगे बढ़ रहा है और विघटनकारी नीतियों के जो प्रतीक हैं वो लोग इससे हतोत्साहित हैं। देश को तोड़ने वाली जो शक्तियां हैं वो कहीं ना कहीं हतोत्साहित हैं और वैसे लोग जो दिल्ली में बैठ करके और प्रेस क्लब में बैठ करके जो लोग कहीं ना कहीं मंत्रिमंडल के विस्तार की बातें किया करते थे और मंत्रिमंडल में कौन होगा, तो इस प्रकार के लोग जो हैं इनकी रोजी रोटी जो है छिन चुकी है। तो ये अफवाह मंडली के लोग, अफवाह तंत्र को फैलाने वाले लोग, भ्रष्टाचारियों के नेता, देश को लूटने वाले लोगों के जो नेता हैं और देश को लूटने वाले जो लोग हैं, ये कहीं ना कहीं सत्ता से बाहर हैं और धूल चाटने के लिए मजबूर कर दिया है देश की यशस्वी जनता ने इन्हें, तो ये लोग बौखलाए हुए हैं और बौखलाहट में आए दिन अनर्गल बयानबाजी करते हैं।
दूसरा सवाल मेरा ये है, बिहार की राजनीति हम लोग पे चर्चा कर लेते हैं। बिहार की राजनीति जिस तरीके से गर्मजोशी के साथ की जाती है और दिल्ली का जो सफ़र है बिहार से शुरुआत होती है, उत्तर प्रदेश होकर जो है गुजरती है, तो क्या लगता है बिहार की राजनीति में आप लोग जो 40 सीट है बिहार का लोकसभा सीट, उसमें आपकी दावेदारी जो है 40 का 40 आप लोग निकालिएगा, या जिस तरीके से tejashwi yadav कह रहे हैं कि एक भी सीट अगली बार हासिल नहीं होने देंगे, क्या लग रहा है?
देखिए, तेजस्वी जी क्या कह रहे हैं, तेजस्वी जी किस पार्टी के नेता हैं? जिस पार्टी के ऊपर मुहर लगा है गुंडा पार्टी का, जिस पार्टी के ऊपर मुहर लगा है जंगल राज चलाने का, जिस पार्टी के ऊपर मुहर लगा है अफवाह तंत्र को बढ़ाने का, तो लालू जी के बारे में सब कोई जानता है। तेजस्वी जी की कोई, मेरी बात सुनिए,
लेकिन सर, लेकिन सर सवाल सवाल ये खड़ा होता है, आपने बात किया कि अफवाह तंत्र या गुंडा तंत्र, वो लोग भी आरोप आपके ऊपर लगाते हैं कि मेरे जो विपक्षी दल है उन अगर वो होते हैं तो उनके ऊपर आरोप लगता है कि गुंडा है ये, अगर उनमें वो सट सट जाते हैं, bjp में चले जाते हैं, एनडीए में चले जाते हैं, उनका जो भी क्राइम है, अपराध है, वो धुल जाता है। क्या सचमुच में आप लोग धो धो देते हैं क्या उन चीज़ों को?
देखिए तेजस्वी जी की कोई राजनीतिक हैसियत तो नहीं है। रही बात लालू जी की, तो लालू जी के नाम पर उन्होंने जो फसल काटने का काम शुरू किया है, तो लालू जी की ही फसल जो है वो खराब हो चुकी है। ये तो पूरा देश जानता है। जिस प्रकार से उन्होंने भैंसों का चारा चोरी किया, जिस प्रकार से वो विघटनकारी नीतियों को अपनाने वाले लोगों के साथ खड़े रहते हैं, जिस प्रकार से उनकी जो उनकी क्रेडिबिलिटी सदन के पटल पर मस्खरी करने वाले लोगों में से है। एक तरफ वो मस्खरी करते हैं, चीज़ों को हल्की कर देते हैं, और दूसरे तरफ भ्रष्टाचारियों के नेता बने हुए रहते हैं। तो तेजस्वी जी की तो राजनीतिक क्रेडिबिलिटी तो है नहीं, ये पूरा बिहार जानता है। और युवा तो समझदार है, देश का युवा, बिहार का युवा, एक एक बच्चा बच्चा समझदार है कि युवा के नाम पे किस प्रकार से राहुल गांधी जो है वो मलाई काट रहे थे, वो भी आलू से सोना बनाने वाले व्यक्ति हैं, और उसी आलू से सोना बनाने वाले व्यक्ति के पीछे पीछे घूमने वाले कौन लोग हैं? ये तेजस्वी जी और बाकी लोग हैं। तो ये कहीं ना कहीं जैसे आलू से सोना नहीं बन सकता है, वैसे ही इनके मुंह में विकास की बात जो है वो शोभा नहीं देती है। ये समझना है कि आज जब 2014 के परिप्रेक्ष्य में आप बात करेंगे और 2014 से बाद के परिप्रेक्ष्य में बात करेंगे, तो तुलनात्मक अध्ययन जब युवा करता है ना, तो उसको बहुत अच्छे से पता है कि 2014 से पहले किस प्रकार से देश में आतंकी घटनाएं हुआ करती थी, किस प्रकार से होली दीपावली के पर्वों में हम घरों से बाहर निकलने में लोग जो हैं वो घबराते थे कि बम विस्फोट ना हो जाए, कितने सेना के जवान जो हैं वो कहीं ना कहीं आतंकी घटनाओं में मारे जाते थे। इसके अलावा भी आप देखेंगे कि किस प्रकार से आतंकियों की वकालत ये कांग्रेस के वकील किया करते थे।
आप लोग आप लोग रोजगार की बात क्यों नहीं करते हैं? जिस तरीके से आपने दावे किए थे कि हम लोग जो है प्रत्येक वर्ष दो करोड़ नौकरी देंगे, उस पर आप लोग बात नहीं करते हैं। आप लोग सिर्फ आरोप प्रत्यारोप की बात करते हैं।
देखिए, जिन लोगों ने देश को लूटने का काम किया है उनके विषय में सच बताना अगर आरोप है तो मैं मान लेता हूं कि आरोप है, लेकिन लेकिन विजन भारतीय जनता पार्टी से ज्यादा बड़ा विजन किसका है?
एक विजन तो होना चाहिए ना सर।
27 लाख करोड़।
आप लोगों आप लोगों ने नौकरी दिया बिहार में, एक दो करोड़ रुपया।
पूरे पूरी बात सुनेंगे, पूरी बात सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमने 2 करोड़ नहीं उससे कई ज्यादा नौकरियां दी हैं। ये तो समझिए, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, इन तीनों सेक्टर्स में क्या-क्या आता है। चाहे वो कृषि सेक्टर की बात हो, कृषि सेक्टर का बजट जो है आज से आपने देखा होगा कि 2013 की तुलना में आज 5 गुना ज्यादा बजट है। 27 लाख करोड़ रुपए का विदेशी निवेश हुआ है, तो वो किस में हुआ है? इंफ्रास्ट्रक्चर में हुआ है। और इंफ्रास्ट्रक्चर में अगर निवेश होता है तो क्या जॉब, जॉब जो है वो जॉब क्रिएशन होगा कि नहीं होगा? तो ये, तो ये शक्ति जो है मुझे चैनल्स पे सुनने वाले जो लोग हैं उनसे मिलती है कि कुछ भी हो जाएगा लेकिन भारत माँ के सम्मान को नीचे झुकने नहीं देंगे। ये इंडिया अलायंस वाले लोग जो हैं भारत के सम्मान को झुकाने का जो लोग काम करते हैं इनको करारा जवाब मिलेगा। गरीब की माँ को गाली देने वाले लोगों को करारा जवाब मिलेगा, दलितों की माँ को, को गाली देने वाले को करारा जवाब मिलेगा। माँ सबकी माँ माँ होती है और ये मिट्टी हमारी माँ है, इस मिट्टी से हमारा शरीर बना है और इस मिट्टी के लिए अंतिम सांस तक लड़ाई जो है वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता लड़ते रहेंगे।
तो आप सुन रहे थे Sumit Shashank, जो कि bjp के का, काफ़ी ज़्यादा चर्चित जो हैं प्रवक्ता हैं, अपने बातों को एक अलग अंदाज में रखते हैं। तो आपकी इस वीडियो पे क्या प्रतिक्रिया होगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।